जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel UNIQ Medicine पर, जिस पर हम दवाइयों के बारे में नई नई जानकारी लेकर आते हैं और अपने व्यूवर्स को नई नई जानकारी देने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे लाइफ सेविंग मेडिसिन, जिसको snake venom antiserum कहा जाता है। दोस्तों, ये एक ऐसी वैक्सीन होती है, जब किसी को सांप काट लेता है तो उस समय डॉक्टर के द्वारा इसका यूज किया जाता है। दोस्तों, ये लाइफ सेविंग वैक्सीन है क्योंकि जब किसी को सांप काट लेता है तो उसके जीवन को बचाने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये यूज की जाती है। दोस्तों, बात कर लेते हैं इसके यूज की। तो गाइज, आप देख रहे हैं snake venom antiserum IP, जो कि सिर्फ आईबी यूज के लिए है। इसका जो यूज है दोस्तों, जब किसी को सांप काट लेता है तो उस समय डॉक्टर इस इंजेक्शन को लगाते हैं ताकि पेशेंट की लाइफ को सेव किया जा सके, यानी उसको बचाया जा सके। दोस्तों, जब किसी को सांप काट लेता है तो कौन-कौन से लक्षण आते हैं, तो इसके बारे में भी समझ लेते हैं। गाइस, जब किसी को सांप काटता है तो उनको काटने वाली जगह पर दो डंक जैसे दिखाई देते हैं, घाव हो जाता है और उस पर स्वेलिंग आने लगती है। काटने वाली जगह पर जलन होती है पेशेंट को, स्किन का जो कलर है वो चेंज होने लगता है। इसके साथ ही पेशेंट को हेडेक होता है, बहुत ज़्यादा सरदर्द रहता है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ यानी सांसें उसकी जो है कमजोर होने लगती है, मतलब उसको सांस रुक रुक कर आती है और साथ ही कार्डियक अरेस्ट वगैरह भी हो सकता है। अगर उसको कोबरा काट लेता है या जो ज़्यादा जहरीले सांप होते हैं वो काट लेते हैं तो कार्डियक अरेस्ट की प्रॉब्लम भी हो सकती है। दोस्तों, साथ ही साथ पेशेंट को नींद आने लगती है, उसको चक्कर आने लगते हैं। तो इस तरह के जो सिम्टम्स हैं जब किसी को सांप काट लेता है तो उनको आते हैं गाइज। अब बात करेंगे कि अगर किसी को सांप ने काट लिया तो इस इंजेक्शन को कैसे इंजेक्ट किया जाएगा। तो दोस्तों, इस इंजेक्शन का यूज जब सांप काट लेगा तो उस समय डॉक्टर कराते हैं और इसको क्या है, ये जो डिस्टिल वाटर आप देख रहे हैं इसके साथ इसको मिक्स करके अच्छी तरह से सेक करके उसको आई भी दिया जाता है। और साथ ही दोस्तों, अगर किसी को सीवियर जब प्रॉब्लम हो जाती है तो ये एनएस के साथ में भी डाइल्यूट करके दी जाती है। और ये जो इंजेक्शन है वो पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से डॉक्टर डिसाइड करते हैं कि उसको किस तरह से देना है और कैसे उसको कितने टाइम तक देना है, कितनी बार देना है। दोस्तों, बात करें इसको कितनी टाइम तक दे सकते हैं, कितनी बार दे सकते हैं, तो गाइज ये डिपेंड करता है कि पेशेंट की जो कंडीशन है वो कितनी सीवियर है। मान लीजिए उनको प्रॉब्लम ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा जहर का असर है, तो उस समय ये हर घंटे पर या हर दो घंटे पर डॉक्टर के द्वारा दिया जाएगा और जब तक दिया जाएगा जब तक कि पेशेंट की कंडीशन में सुधार ना हो। दोस्तों, बात करेंगे कि अगर किसी को सांप काट लेता है तो उनको कौन से मेडिसिन दिए जाते हैं, कौन से नहीं दिए जाते हैं।
तो गाइज इसके अलावा पेशेंट को क्या ध्यान रखना होता है? तो दोस्तों अगर किसी को सांप काट ले तो सबसे पहले उनको किसी तरह का कोई खाने पीने की चीज ना दे और जो उनको मेडिसिन है इस इंजेक्शन के साथ वो डॉक्टर पैरासीटामोल वगैरह या ट्रामाडोल के इंजेक्शन दे सकते हैं, पैरासीटामोल दे सकते हैं। और इस मेडिसिन के साथ में जो मेडिसिन नहीं दी जाती है, जैसे कि एस्पिरिन नहीं दी जाएगी जो कि ब्लड थिनर का काम करती है, ब्लड को पतला करने का काम करती है। साथ ही एनएसएआईडी ग्रुप की मेडिसिन डिक्लोफिनेक, एसिक्लोफिनेक वगैरह नहीं दी जाएगी, निमोसलाइड टैबलेट नहीं दी जाएगी। तो इस तरह की मेडिसिन इसके साथ में नहीं दी जाती है। दोस्तों बात करेंगे कि कौन-कौन से साइड इफेक्ट हैं जो इस इंजेक्शन के आ सकते हैं पेशेंट को देने के बाद में। तो इसके जो कॉमन साइड इफेक्ट हैं उसमें पेशेंट को एलर्जिक रिएक्शन हो सकते हैं, स्किन पर इचिंग हो सकती है, स्किन पर रेडनेस वगैरह आ सकती है, छोटे-छोटे दाने बन सकते हैं। तो इस तरह के स्किन एलर्जिक रिएक्शन जो है पेशेंट को आ सकते हैं। और गाइज ये सिर्फ हॉस्पिटल यूज के लिए मेडिसिन है, इसका कभी भी सेल्फ एडमिनिस्ट्रेशन नहीं करना है। या गांव घर में या गांव देहात में क्या होता है कि लोग खुद से भी मेडिसिन देने लगते हैं, तो ऐसा ना करें। अगर किसी को सांप काट लेता है या इस तरह की कोई दिक्कत होती है तो तुरंत अपने नज़दीकी हॉस्पिटल में जाएं, वहां डॉक्टर से मिलें और उनकी सलाह से ही मेडिकेशन करें। दोस्तों फर्स्ट एड ट्रीटमेंट के हिसाब से अगर हम बात करें कि अगर किसी को सांप काट लेता है तो तुरंत आपको क्या सावधानियां रखनी है, क्या करना होता है। तो दोस्तों सांप के कांटे वाली जगह पर घाव को साबुन या पानी से अच्छी तरह से धो दें, साफ करें और उस पर बैंडेज बांध दें। और इसके अलावा बैंडेज वगैरह लगाकर उसको तुरंत जो है नज़दीकी हॉस्पिटल में ले जाएं, पेशेंट को एक रजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर के पास ले जाएं जो कि उनको ट्रीटमेंट दे सकें। दोस्तों इसके अलावा बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो मुंह से घाव को साफ करते हैं या जहर को चूसने लगते हैं, तो ऐसा आपको नहीं करना चाहिए। इससे क्या है कि पेशेंट की कंडीशन भी खराब हो सकती है और आपको भी दिक्कत हो सकती है, यानी जो मुंह से जो है जहर निकालने का काम करते हैं उनको भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस तरह के अंधविश्वासों से बचें और अगर ऐसा कोई पेशेंट होता है तो बिना देरी किए हुए हॉस्पिटल ले जाकर उसको एक सही ट्रीटमेंट दिलाएं। गाइज ये हुई इस मेडिसिन की इंफॉर्मेशन। अब जान लेते हैं बाइल पे क्या-क्या इंफॉर्मेशन है। तो गाइज आप यहाँ देख सकते हैं कि इसके अंदर जो इसका कंपोजिशन है वो सारा जो है वेनम्स इसमें डाले हुए हैं एक इसकी क्वांटिटी में, जैसे कि कोबरा वगैरह का है 0.6 M G, common krait, viper, ये सारी चीज़ें इसके अंदर हैं। साथ ही स्टेबलाइजर ग्लिसरी ग्लिसीन वगैरह मिलाए गए हैं, एक्सिपिएंट्स का यूज़ किया गया है और ये 10 एम एल का स्टिल वाटर लेकर इसको मिक्स करके इंजेक्ट किया जाता है। तो इस तरह से ये मेडिसिन होती है। दोस्तों इसको एक सही जगह पर आपको स्टोर करना है और साथ ही जिस तरह से आपके फार्मासिस्ट या डॉक्टर बताते हैं उस तरह से आपको सभी चीज़ों का, सभी बातों का ध्यान रखना है।
दोस्तों, Bharat serum and vaccine limited के द्वारा बनाई गई मेडिसिन है। जान लेते हैं इसका एमआरपी वगैरह, तो आप देख सकते हैं फाइव हंड्रेड एट्टी फाइव रुपीज़ में आपको ये मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है और इसकी एक्सपायरी दो दो हज़ार तेईस तक की है। तो जब भी आप मेडिसिन खरीदते हैं ये एमआरपी एक्सपायरी सेक्शन जरूर चेक कर लिया करें, जिससे आप किसी तरह का कोई ख़राब मेडिसिन लेकर ना आए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में ये थी snake venom antiserum के बारे में एक जानकारी वीडियो। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा, वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगा। और गाइज, वीडियो से आपको जानकारी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके Unique Medicine परिवार का हिस्सा बने। दोस्तों, मिलेंगे आपसे ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। सेफ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।